वेल्कम टू अद्दू एंड ममा फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे मीठा दोसा यह बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बना है यह आपको खाने में बहुत ही मज़ा आएगा यह रेखिए इतना अच्छा कलर है आप इसमें हनी डाल के भी खा सकते हैं वैसे तो यह ऐसे ही मीठा है यह दोसा बहुत ही जटपट बन जाता है तो आपको ब्रेकफास्ट में यह बहुत ही यूस्फुल है इस दोसा में धेर सारे चेट बनते हैं जिससे यह बहुत ही अच्छा दिखता है सबसे पहले हम बनाना दूध और शककर को मिक्षी में पिस लेंगे आप शकर के बदले गूर भी डाल सकते हैं, फिर हम इसे एक बावल में निकाल के लेंगे, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बटर, और थोड़ा सा दूत डाल कर हम इसे मिक्स करेंगे, फिर हम इसमें डालेंगे एक कटोरी मैदा और एक कटोरी गेहूं का आटा इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके हम थोड़ा थोड़ा गरम दूद इसमें मिलाएंगे इसको हम पूरिंग कंसिस्टेंसी होने तक दूद मिलाकर मिक्स करेंगे इससे बहुती प्लफी दोसा बनता है बैटर रेडी होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक पैकेट इनो ये देखिए इनों मिलाने के बाद इसमें एर बबल्स आते हैं जिससे इसमें बहुत सारे छेद हो जाते हैं दोसे में और ये बहुती प्लफी बन जाता है ये देखिए इतने अच्छे से इसमें छेद हुए हैं ऐसे ही हमने सारे दोसे बनाये हैं आप भी इसे जरूर ट्राइ कीजिए और वीडियो पसंद आये तो जरूर लाइक कीजिए अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो ऐसी मज़ेदार रेसिपी इस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब बेटन रेसिपी के नीचे लाल कलर में है और बेल आइकन जरूर दबाईए जिससे आपको नए नोटिफिकेशन्स मिलते रहेंगे